Hello students, State Bank of India यानी एसबीआई के द्वारा Central Recruitment and Promotion Department Corporation Centre Mumbai के द्वारा recruitment of junior associates customer support and sales के लिए वैकेंसी निकाली गई है। यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जूनियर एसोसिएट्स की वैकेंसी निकाली गई है, उसके बारे में बता रहे हैं। तो इसका online registration of application and payment of fees दिया है सत्रह नवंबर 2023 से सात दिसंबर 2023 तक ये रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन फ़ी जमा करने का डेट दिया गया है। तो ये एप्लीकेशन जो अप्लाई करेंगे तो ये जूनियर एसोसिएट का ये कस्टमर सपोर्ट एंड सेल्स के लिए है। तो इसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए ये वैकेंसी है, स्टेट और यूटी के लिए। तो जनवरी 2024 के आसपास ये प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन हो सकता है। And main examination will be conducted tentatively in the month of February 2024 और मेन एग्जाम फरवरी 2024 को होगा। Candidates are advised to check regularly bank's website, यानी जो कैंडिडेट हैं वे बैंक का वेबसाइट को हमेशा चेक करेंगे। तो बैंक का वेबसाइट जो है H T T P dot slash bank S B I oblique web oblique careers oblique current dot openings में चेक कर सकते हैं। और ये H T T P dot slash W W W dot S B I dot I N oblique web oblique careers oblique current dot openings में चेक कर सकते हैं। ये वैकेंसीज यहाँ पर दी हुई है। ये सर्किल है, सर्किल में जैसे अहमदाबाद है, स्टेट यूटी में गुजरात है, लैंग्वेज गुजराती है और ये कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, जैसे एससी है, एसटी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, जनरल है, यानी यहाँ टोटल दिया हुआ है। और यहाँ पीडब्ल्यूबीडी के लिए वीआई है, एचआई है, एलडी है और डी डी एन डी है। और ईएसएम में ईएसएम, डीईएसएम और एससी, एसटी, ओबीसी के लिए। और यहाँ बैकलॉग वैकेंसीज दिया हुआ है पीडब्ल्यूबीडी के लिए और ईएसएम के लिए। यहाँ अमरावती है आंध्र प्रदेश स्टेट के लिए सर्किल में है और इसका लैंग्वेज तेलुगु और उर्दू है। और ये कर्नाटका के लिए बेंगलुरु सर्किल है और इसका लैंग्वेज कन्नड़ है। और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ये भोपाल सर्किल में आता है, ये इसका लैंग्वेज हिंदी है और ये वैकेंसी यहाँ देखिए। और ये उड़ीसा है, उड़ीसा स्टेट का भुवनेश्वर सर्किल है और उड़िया लैंग्वेज है। ये हरियाणा हरियाणा के लिए चंडीगढ़ न्यू दिल्ली है, जिसका हिंदी और पंजाबी लैंग्वेज है, और जम्मू एंड कश्मीर यूटी, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख यूटी और पंजाब इत्यादि के लिए चंडीगढ़ दिया हुआ है सर्किल। तो इसमें जम्मू एंड कश्मीर के लिए उर्दू और हिंदी है और हिमाचल प्रदेश के लिए हिंदी है, लद्दाख यूटी के लिए उर्दू, लद्दाखी और भोटी बौद्ध है और पंजाब के लिए पंजाबी और हिंदी है और ये वैकेंसीज है। तमिलनाडु पुडुचेरी का ये चेन्नई सर्किल है और तेलंगाना का हैदराबाद सर्किल है, राजस्थान का जयपुर सर्किल है, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश आइलैंड्स और सिक्किम इत्यादि का कोलकाता सर्किल है, उत्तर प्रदेश की लखनऊ और न्यू दिल्ली सर्किल है और महाराष्ट्र की महाराष्ट्र और मुंबई मेट्रो है। दिल्ली उत्तराखंड के लिए न्यू दिल्ली है और अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय इसके लिए नॉर्थ ईस्टर्न सर्किल है। तो इसका लैंग्वेज भी दिया हुआ है और ये वैकेंसीज दी हुई है। मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा इत्यादि के लिए नॉर्थ ईस्टर्न सर्किल है और बिहार, झारखंड इत्यादि के लिए पटना सर्किल है और केरला, लक्षद्वीप के लिए तिरुवनंतपुरम तिरुवनंतपुरम सर्किल है और ये आठ हज़ार दो सौ तिरासी वैकेंसी है और ये इसे भी बैकलॉग वैकेंसी को चेक कर लें। जो अप्लाई करेंगे महाराष्ट्र के लिए तो महाराष्ट्र सर्किल या मुंबई मेट्रो के लिए, उत्तर प्रदेश का दिल्ली सर्किल और लखनऊ सर्किल, हरियाणा, न्यू दिल्ली इत्यादि का दिल्ली सर्किल। तो इसके लिए ऑफिशियल एसबीआई का official website H T T P dot slash S B I dot C O dot in. Essential academic qualification as on इकतीस दिसंबर 2023 तक के लिए। इसमें graduation in any discipline from a recognised university and और any equivalent qualification recognised as such by central government candidates, यानी ग्रेजुएशन की डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में होनी चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है एज लिमिट एक अप्रैल 2023 तक के लिए, तो ये इसमें not below twenty years and not above twenty eight years as on एक अप्रैल 2023, यानी एक अप्रैल 2023 तक 20 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और 28 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ relaxation of upper age limit, upper age limit के लिए रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स, ओ बी सी के लिए three years, P W B D general और ई डब्ल्यू एस के लिए ten years, P W B D S C S T के लिए fifteen years, P W B D O B C के लिए थर्टीन ईयर्स और एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन के लिए ये ये कैटेगरी दिया हुआ है, विडोज़ इत्यादि के लिए सेवन ईयर्स है। और trained apprentice of S B I इसके लिए एस सी एस टी के लिए सिक्स ईयर्स, ओ बी सी के लिए four years, general E W S के लिए वन ईयर और P W B D S C S T के लिए सिक्सटीन ईयर्स और पी डब्ल्यू बी डी के लिए ओ बी सी के लिए फोर्टीन ईयर्स और P W B D general E W S के लिए इलेवन ईयर्स। तो selection process will consist of online test, preliminary and main exam and test of specified opted local language, यानी प्रीलिमिनरी और मेंस एग्जाम जो होगी वो ऑनलाइन होगा। तो फेज वन में प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा। तो इसके लिए ये देखिए, इसमें इंग्लिश लैंग्वेज के लिए मीडियम ऑफ एग्जाम रहेगा इंग्लिश और नंबर ऑफ क्वेश्चंस थर्टी रहेगा और मैक्सिमम मार्क्स थर्टी रहेगा और ड्यूरेशन ट्वेंटी मिनट्स का होगा। और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए thirty five question, thirty five maximum marks और ट्वेंटी मिनट्स ड्यूरेशन रहेगा। और रीजनिंग एबिलिटी के लिए थर्टी फाइव नंबर ऑफ क्वेश्चंस और थर्टी फाइव मैक्सिमम मार्क्स और ट्वेंटी मिनट्स ड्यूरेशन रहेगा, यानी total number of question hundred और मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड। और फेज टू में मेन एग्जामिनेशन होगा जो कि ऑनलाइन मेन एग्जाम होगा, जिसमें कि जनरल और फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी होगा, मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी होगा और ड्यूरेशन थर्टी फाइव मिनट्स होगा। और जनरल इंग्लिश में मीडियम ऑफ एग्जाम इंग्लिश होगा, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस फोर्टी होगा और मैक्सिमम मार्क्स फोर्टी होगा और ड्यूरेशन थर्टी फाइव मिनट्स होगा। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए फिफ्टी क्वेश्चंस होगा, मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी होगा और फोर्टी फाइव मिनट्स ड्यूरेशन होगा। और reasoning ability and computer aptitude इसके लिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी होगा और मैक्सिमम मार्क्स सिक्सटी होगा और ड्यूरेशन फोर्टी फाइव मिनट्स होगा, यानी नंबर ऑफ क्वेश्चंस वन हंड्रेड नाइन्टी होगा और मैक्सिमम मार्क्स टू हंड्रेड होगा और ड्यूरेशन टू आवर फोर्टी मिनट्स होगा। Each test will have a separate timing as mentioned above, सभी के लिए अलग अलग टाइमिंग दिया जाएगा। List of medium of examination according to state applied for, यानी जिस स्टेट के अप्लाई करेंगे उसके लिए ये लैंग्वेज रहेगा। जैसे अंडमान निकोबार के लिए इंग्लिश हिंदी रहेगा, आंध्र प्रदेश के लिए इंग्लिश हिंदी तेलुगु उर्दू रहेगा, अरुणाचल प्रदेश के लिए इंग्लिश हिंदी रहेगा, आसाम के लिए इंग्लिश हिंदी असमीज बंगाली, बिहार के लिए इंग्लिश हिंदी, छत्तीसगढ़ के लिए इंग्लिश हिंदी, दिल्ली के लिए इंग्लिश हिंदी, गुजरात के लिए इंग्लिश हिंदी गुजराती, हरियाणा के लिए इंग्लिश हिंदी पंजाबी और हिमाचल प्रदेश के लिए इंग्लिश हिंदी, जम्मू एंड कश्मीर के इंग्लिश हिंदी उर्दू, झारखंड के लिए इंग्लिश हिंदी और कर्नाटक के लिए इंग्लिश हिंदी कर्नाटका, केरला के लिए इंग्लिश हिंदी मलयालम, लद्दाख के लिए इंग्लिश हिंदी उर्दू रहेगा। लक्षद्वीप के लिए इंग्लिश हिंदी मलयालम रहेगा, मध्य प्रदेश के लिए इंग्लिश हिंदी रहेगा, महाराष्ट्र के लिए इंग्लिश हिंदी मराठी, मणिपुर के लिए इंग्लिश हिंदी मणिपुरी, मेघालय के लिए English Hindi, Mizoram English Hindi, Nagaland English Hindi, Orissa English Hindi Odia, Puducherry के लिए इंग्लिश हिंदी तमिल, पंजाब के लिए इंग्लिश हिंदी पंजाबी, राजस्थान के लिए इंग्लिश हिंदी, सिक्किम के लिए इंग्लिश हिंदी, तमिलनाडु के लिए इंग्लिश हिंदी तमिल, तेलंगाना के लिए इंग्लिश हिंदी तेलुगु उर्दू, त्रिपुरा के लिए इंग्लिश हिंदी, उत्तर प्रदेश के लिए इंग्लिश हिंदी उर्दू, उत्तराखंड के लिए इंग्लिश हिंदी, वेस्ट बंगाल के लिए English Hindi Bengali. Preliminary examination ये जनवरी 2024 के आसपास होगा। इसका पे स्केल सत्रह हज़ार नौ सौ से यहाँ ये पूरा दिया गया है। Application fee and intimation charge no refundable. तो एप्लीकेशन फ़ी जो है S C, S T, P W B D, E S M और डी एस एम के लिए नील है, कोई चार्ज नहीं है। और general O B C W S के लिए साढ़े सात सौ रुपया। हाउ टू अप्लाई, यानी कैंडिडेट्स जो अप्लाई करेंगे तो इसमें इसका वेबसाइट दिया है बैंक का, ये वेबसाइट दिया गया है, इसमें अप्लाई करें। Guidelines for filling online application, ये गाइडलाइन दिया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने के लिए। Tentative list of centres for pre examination training, preliminary examination and main examination. तो ये एग्जामिनेशन के लिए, प्री एग्जामिनेशन के लिए और प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए और मेन एग्जामिनेशन के लिए ये स्टेट और यूटी देखिए अंडमान निकोबार है, यहाँ एग्जाम सेंटर यहाँ पोर्ट ब्लेयर दिया हुआ है। तो इसी तरह आंध्र प्रदेश का, अरुणाचल का यहाँ दिया हुआ है, आसाम का यहाँ दिया हुआ है, बिहार का आरा, भागलपुर, दरभंगा, गया, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया इत्यादि दिया गया है। झारखंड के लिए धनबाद, हजारीबाग, जमशेदपुर, रांची इत्यादि दिया गया है। इसी तरह सभी स्टेट का एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ मेंशन किया गया है।
तो ये वीडियो यहीं समाप्त कर रहे हैं। तो इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए आप पूरे गाइडलाइन को पढ़ें। तो इसी तरह मैं अपने YouTube channel I T I icon में वैकेंसी और आईटीआई से संबंधित थ्योरी, प्रैक्टिकल इत्यादि के वीडियो देता हूं। तो मेरा वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को I T I icon को सब्सक्राइब करें तथा मेरे प्रैक्टिकल थ्योरी को देखने के लिए मेंबरशिप में ज्वाइन करें।